Hello friends, आज मैं आपके साथ जो प्लान शेयर करने जा रहा हूँ, इसका प्लॉट का साइज है, प्लॉट साइज ये है 36 feet in width into 56 feet in length. तो इसमें मैंने एक एक थ्री बी एच के वाला house plan ड्रॉ किया हूँ जो नॉर्थ फेस का रहेगा। ठीक है, तो ये एक उत्तरमुखी ghar ka naksha है। तो मैंने ऑलरेडी ये प्लान ड्रॉ कर लिया हूँ। अभी मैं इसे वॉल फिलिंग करूँगा, डोर्स वगैरह विंडो वगैरह सब कुछ प्रोवाइड करूँगा और आगे आपको एक एक करके डिटेल्स में बताऊँगा। तो पहले मैं इसे वॉल फिलिंग कर लेता हूँ। ओके, तो पहले मैं 9 इंच का दीवार जितना है इसे हाईलाइट करूँगा और ये जो 9 इंच का दीवार रहेगा ये हमारा ब्लू कलर में रहेगा। ठीक है, तो पहले मैंने जितना 9 इंच का वॉल है इसे ब्लू कलर में हाईलाइट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको 5 इंच का दीवार कहाँ कहाँ रखा हूँ ये भी बताऊँगा, क्योंकि यहाँ पे मैंने बहुत कम 5 इंच का दीवार रखा हूँ, जहाँ पर ज़रूरत नहीं है 9 इंच का दीवार, 5 इंच का वाल देने से भी चलेगा, वहाँ पे मैंने 5 इंच का दीवार रखा हूँ। ठीक है, तो इस ये 9 इंच का दीवार के बाद मैंने आपको 5 इंच का दीवार दिखाऊंगा। ये दो ठो कलम रहा यहाँ पे और इधर ऐसे ये हो गया हमारा मेन गेट। ठीक है, और ऐसे करके मैंने सारे फिलअप करते जाऊंगा। ये हो गया हमारा 9 इंच का दीवार, ये हो गया। इसके बाद ये पीछे की तरफ। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये जो प्लान मैंने बनाया हूँ ये एक subscriber का रिक्वायरमेंट को बेस करके बनाया हूँ, जिसने मेरे एक वीडियो पे कमेंट करके अपना प्लॉट का साइज और रिक्वायरमेंट के बारे में डिटेल्स में लिख के भेजे थे। ठीक है, तो ये जो रेड कलर कर रहा हूँ ये 5 इंच का वाल रहेगा। ठीक है, यह 5 इंच का वाल और यहाँ पे 5 इंच का वाल रहेगा। ये देखिए छोटा छोटा जो रूम है ये टॉयलेट कम बाथरूम का, यहाँ पे 5 इंच का वाल रखा हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़रूरत नहीं है 9 इंच का वाल का। ठीक है, तो ये हो गया हमारा 5 इंच का वाल। तो फ्रेंड्स आपको भी कोई प्लान का ज़रूरत है तो आप भी वीडियो का कमेंट बॉक्स में जाइए और आपका प्लॉट्स का साइज नहीं तो आपका buildup साइज बताइए और आपका क्या रिक्वायरमेंट है ये बताइए, मैं आपके लिए भी प्लान बना के ज़रूर दूंगा। ठीक है, ये जो वाल रहेगा ये 7 फीट तक रहेगा। ठीक है, 6.5 फीट 7 फीट तक रहेगा, ऊपर में नहीं। और ये ग्रीन कलर कर रहा हूँ, ये हो गया हमारा विंडोज और वेंटिलेटर। ये सारे हमारा वेंटिलेटर है, ये, ये विंडो है, ये विंडो है, ये वेंटिलेटर, ये सारे के सारे विंडोज और वेंटिलेटर। और यहाँ पे ये ओपन सा रहेगा, ऊपर छत रहेगा लेकिन नीचे वाल नहीं रहेगा, तो ये एक ओपन सा रहेगा, तो इसे भी मैंने ग्रीन कलर कर दिया। इसके बाद डोर्स प्रोवाइड कर देते हैं।
ठीक है, ये हो गया हमारा मेन डोर। फिर यहाँ पे जो टॉयलेट का बाथरूम का डोर है ये दो फीट चार इंच, दो फीट पाँच इंच का रखेंगे। और बेडरूम का डोर साइज है, डोर साइज ये तीन फीट का, ये एक स्टैंडर्ड साइज है। ठीक है, तो आप ऐसे रख सकते हैं और अपना रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको जहाँ पर अच्छा लगे, जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पे आप डोर्स लगाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा डोर्स। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। अभी मैं इस प्लान के बारे में आगे आपको डिटेल्स में बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल में नया है या अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलो इस प्लान के बारे में आगे मैं आपको डिटेल्स में बताता हूँ। ये है हमारा नॉर्थ की दिशा, घर के पीछे की तरफ है साउथ, ठीक है, और लेफ्ट तरफ है ईस्ट की दिशा और राइट तरफ रहेगा वेस्ट की दिशा। ये जो प्लॉट का साइज है ये साउथ की तरफ और नॉर्थ की तरफ रहेगा 36 फीट चौड़ाई में, और ईस्ट की तरफ और वेस्ट की तरफ लंबाई में रहेगा 56 फीट। <clears throat> तो ये जो प्लॉट है इस प्लॉट का तीनों तरफ, ठीक है, वेस्ट के साइड, साउथ के साइड और ईस्ट की साइड, तीनों तरफ पड़ोसी का मकान है। तो हमने वेस्ट की तरफ मतलब घर का राइट तरफ साढ़े दो फीट का स्पेस छोड़ा हूँ, ऐसे ही पीछे की तरफ भी साढ़े दो फीट का, दो फीट छः इंच का, और ऐसे ईस्ट की तरफ लेफ्ट साइड भी साढ़े दो फीट का, दो फीट छः इंच का स्पेस छोड़ा हूँ ताकि हमारा घर को प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। ठीक है, और आगे की तरफ यहाँ पे मैंने छः फीट का स्पेस छोड़ा हूँ, जगह रखा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे रहेगा हमारा एंट्रेंस, ये हो गया हमारा एंट्रेंस। तो जब हम घर को एंट्री करेंगे यहाँ से, तो पहले आपको मिलेगा एक car parking, car parking, ठीक है। इसका चौड़ाई हो गया यहाँ से यहाँ तक की तेरह फीट, थर्टीन फीट, और लंबाई हो गया सत्रह फीट। तो बड़ा से बड़ा car parking हो पाएगा, इसके साथ एक दो ठो बाइक भी पार्किंग हो पाएगा। ठीक है, इसके बाद ये जो साइड में स्पेस छोड़ा हूँ छः फीट का, ये हो गया हमारा गार्डन। हम यहाँ पे गार्डन करेंगे, छः फीट का लंबाई बहुत है, और लॉन भी आप कर सकते हैं इसी, ठीक है, इस एरिया पे। इसके बाद ये रहा हमारा सीढ़ी छत के ऊपर जाने के लिए, बाहर से ही रखा गया है सीढ़ी, ऐसे जाएंगे। फिर ये जो टॉयलेट है इसके ऊपर से हम लोग जाएंगे छः फीट पे, यहाँ पे टॉयलेट का ये रहेगा, ठीक है, छत रहेगा। तो इसका चौड़ाई मैंने तीन फीट रखा हूँ। आप चाहे तो ये वाल को आप स्किप कर सकते हैं, जो ये वाल देखे ये वाल स्किप कर सकते हैं, ठीक है, ज़रूरत नहीं है। और ये रहा हमारा मेन डोर, घर को एंट्री करेंगे तो ये हो गया बड़ा सा हॉल, ठीक है। हम इसे ड्राइंग रूम, लिविंग रूम के हिसाब से यूज करेंगे, ड्राइंग रूम और लिविंग रूम, ठीक है।
तो इसका जो चौड़ाई है ये यहाँ से यहाँ तक की सोलह फीट छः इंच, साढ़े सोलह फीट, और यहाँ से यहाँ तक की ये हो गया सोलह फीट आठ इंच। तो लगभग साढ़े सोलह साढ़े छः का बड़ा सा हॉल हो गया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक पाँच फीट तीन इंच का आर्च मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्पेस बहुत सारा है, तो आप यहाँ पे जो वॉशिंग मशीन वगैरह भी रख, रख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी स्पेस ये तो है, ठीक है। और यहाँ पे आप एक वॉश बेसिन भी लगाएंगे हैंड वॉश करने के लिए, ठीक है, हैंड वॉश करने के लिए वॉश बेसिन। इसके बाद ये जो सीढ़ी के नीचे से ये हमारा कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम, इसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा साढ़े छः फीट। इसका छत रहेगा छः फीट, साढ़े छः फीट के, ठीक है। और ये हो गया हमारा पहला बेडरूम, बेडरूम वन, जिसका चौड़ाई रहेगा बारह फीट और लंबाई रहेगा बारह फीट, बारह बाय बारह का पहला बेडरूम। और इसके साथ एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम, जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा साढ़े छः फीट, ठीक है। इसके बाद आगे की तरफ बढ़ेंगे तो ये हो गया हमारा सेकेंड बेडरूम, ठीक है, बेडरूम टू। इसका भी चौड़ाई रहेगा बारह फीट, वही same to same first bedroom के जैसा, और लंबाई रहेगा बारह फीट। और इसके साथ भी एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम, जिसका चौड़ाई हो गया चार फीट और लंबाई रहेगा छः फीट सात इंच, ठीक है। इसके बाद इधर आएंगे तो ये हो गया हमारा तीसरा बेडरूम, थर्ड बेडरूम, ठीक है, बेडरूम थ्री और मास्टर बेडरूम। ऐसे तो मैंने तीनों मास्टर बेडरूम रखा हूँ, लेकिन ये हमारा मेन मास्टर बेडरूम है। इसका चौड़ाई रहेगा तेरह फीट और लंबाई रहेगा तेरह फीट, तेरह बाय तेरह का। और इसके साथ एक अटैच टॉयलेट कम बाथरूम, जिसका चौड़ाई रहेगा चार फीट और लंबाई रहेगा छः फीट आठ इंच, ठीक है। इसके बाद ये हो गया हमारा डाइनिंग रूम। डाइनिंग एरिया छोड़ा हूँ ये बड़ा सा, इसका चौड़ाई रहेगा नौ फीट और लंबाई रहेगा ग्यारह फीट चार इंच। बड़ा सा डाइनिंग रूम है। और यहाँ पे एक आर्च मिलेगा तीन फीट का। अंदर जाएंगे तो ये जो रूम है ये हमारा किचन। ये पूरा मैंने वास्तु के हिसाब से बनाया हूँ सारे प्लान। तो इसका चौड़ाई रहेगा साढ़े सात फीट, सात फीट छः इंच और लंबाई रहेगा ग्यारह फीट चार इंच, ठीक है। और आपको पूजा रूम ज़रूरत है तो यहाँ पे आप पूजा का बना सकते हैं मंदिर, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका पूरा प्लान। आशा करता हूँ आपको मेरा ये प्लान, मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो एक लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और ये वीडियो देखने के बाद मेरा ये प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। Okay, thank you.